हेलो गाइस, आप देख रहे हैं YG Law और मैं हूं वाईजी और आज हम पढ़ेंगे article 32 under Constitution of India. Article 32 की अगर मैं बात करूं तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट आर्टिकल है पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में। ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं, ऐसा बोल रहे हैं doctor B R Ambedkar. B R Ambedkar के हिसाब से सोल और हार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है article 32। एमसीक्यू में अगर पूछें who said that article 32 is the very soul of the constitution, very heart of it, तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर। ये सारे फैक्ट्स मैं ऐसे ज्ञान बढ़ाने के लिए नहीं डालता हूँ, एग्जाम में आते हैं, ध्यान रखना। ये जो अंडरलाइन पार्ट है इसका क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। अब बात करते हैं article 32 की कि वो कहता क्या है। Article 32 basically remedies provide करता है for the enforcement of rights. कौन से राइट्स? जो इस पार्ट में दिए हुए हैं। किस पार्ट में? ये article 32 अगर अकेले पढ़ोगे तो किस पार्ट की बात हो रही है? फंडामेंटल राइट के पार्ट की बात हो रही है। पार्ट थर्ड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी फंडामेंटल राइट्स दिए हैं ना, उनकी रेमेडीज एनफोर्समेंट के लिए article 32 में दी हुई हैं। 32 सब क्लॉज 1 में बेसिक बात दी हुई है कि सुप्रीम कोर्ट में आप जा सकते हो अपना ये राइट एनफोर्स कराने। सब क्लॉज 2 में writs बताइए कि कौन कौन सी सुप्रीम कोर्ट article 32 के अंदर में writs दे सकता है। तो इसमें कौन कौन सी हैं? Habeas corpus, mandamus, prohibition, quo warranto और certiorari. Certiorari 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 certiorari, कुछ भी मान लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप कैसे बोलते हो, स्पेलिंग सही लिख के आना। ये writs डिटेल में बाद में देखेंगे। सब क्लॉज 3 पे आते हैं। सब क्लॉज 3 पार्लियामेंट को पावर देता है कि वो बाय लॉ दूसरे कोर्ट्स को पावर दे सकता है जो सुप्रीम कोर्ट को क्लॉज 2 में, मतलब ये writs इशू करने की जो पावर है वो पार्लियामेंट दूसरे कोर्ट्स को भी दे सकता है। और 4 में भी जनरल सी बात है, उसमें बोला है कि जो राइट गारंटेड है article 32 के अंडर में वो सस्पेंड नहीं होंगे except as otherwise provided for by the constitution. अब article 32 भी है और एक article 226 भी आपने सुना होगा जो हाई कोर्ट को ऐसी सिमिलर पावर देता है। तो इन दोनों में क्या अंतर है? अब एकदम वो बेसिक सा डिफरेंस मत बनाना कि सर सुप्रीम कोर्ट का ना 32 है और हाई कोर्ट का 226 है तो यही डिफरेंस है। ये डिफरेंस है लेकिन ये ऑब्वियस डिफरेंस है। इसके अलावा पूछ रहा हूँ मैं क्या डिफरेंस है। इसके अलावा पहला डिफरेंस ये है कि जो 32 के अंडर रेमेडी है, 32 फंडामेंटल राइट्स का पार्ट है, 226 फंडामेंटल राइट का पार्ट नहीं है। तो जो 32 के अंदर रेमेडी है वो खुद इन इटसेल्फ फंडामेंटल राइट है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है कि वो पिटिशन रिजेक्ट कर दे ऐसे ही बिना सुने, ठीक है। लेकिन 226 में हाई कोर्ट के पास पावर है कि वो पिटिशन आउटराइट रिजेक्ट कर सकता है अगर चाहे तो, ठीक है, सुनने की ज़रूरत नहीं है, डिस्क्रिशनरी पावर है हाई कोर्ट के पास। और दूसरा डिफरेंस ये है कि 32 के अंडर में जब अपन बात कर रहे हैं ना, तो वो writs इशू कर सकता है only for the enforcement of fundamental right, supreme court की बात कर रहे हैं। लेकिन 226 के अंडर में हाई कोर्ट writs इशू कर सकता है for enforcement of fundamental right and also for any other purpose. तो 226 के अंदर जो पावर है वो थोड़ी वाइड है। और ऑब्वियसली जुरिस्डिक्शन वाला अंतर तो है कि सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन पूरी टेरिटरी ऑफ इंडिया पे, हाई कोर्ट का सिर्फ स्टेट के ऊपर होता है। अब 32 में जो सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है उसकी बात करते हैं जो कि है writs, habeas corpus, mandamus, quo warranto, prohibition और सर्शियोररी। ये पांच writs हैं जो article 32 के अंदर मेंशन्ड हैं। तो अपन Habeas Corpus से चालू करते हैं।
Habeas corpus का लिटरल मीनिंग होता है let us have the body. इसका मतलब होता है कि कोर्ट में पेश किया जाए जिस आदमी के कॉन्टेक्स्ट में रिट फाइल करी गई है। ये रिट पब्लिक अथॉरिटी के अगेंस्ट भी फाइल की जा सकती है और प्राइवेट इंडिविजुअल के अगेंस्ट भी फाइल की जा सकती है। इस रिट को कैसे यूज़ कर सकते हैं मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। मान लो ये आप हो, आपको पुलिस ने अरेस्ट करके जेल के अंदर डाल दिया है, लेकिन पुलिस ने आर्टिकल 22 सब क्लॉज 2 के अंदर जो 24 घंटे के अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना था ना अरेस्ट करने के बाद, वो नहीं करा, ना आपको ग्राउंड्स बताया आपके अरेस्ट के, मतलब टोटली अनलॉफुल अरेस्ट था आपका और आपको अरेस्ट करके रख रखा है और 2 दिन हो गए, 3 दिन हो गए, 4 दिन हो गए, 5 दिन हो गए, आप जेल में बैठे हो। तो आपका लीगल रिप्रेजेंटेटिव जाके Habeas Corpus के रिट फाइल करेगा। वो बोलेगा कि इस आदमी को पेश किया जाए कोर्ट में और चेक किया जाए कि इसका डिटेंशन लॉफुल है कि अनलॉफुल है। तो कोर्ट इसको बुलाएगा, कोर्ट बोलेगा कि भाई दिखाओ हमको बंदा, और वो आएगा और कोर्ट उसमें फिर देखेगा कि भाई लॉफुल डिटेंशन था कि अनलॉफुल डिटेंशन था और पुलिस वाले की गलती थी कि नहीं थी, या फिर किसी और बंदे ने, प्राइवेट इंडिविजुअल भी है ना, किसी और बंदे ने भी अगर डिटेन कर रखा है तो लॉफुली कर रखा था कि अनलॉफुली कर रखा था। मान लो एक लड़की एक आदमी के साथ खुद भाग के गई है और उसके घर वाले Habeas Corpus लगा दें, बोले कि किडनैप करके लेके गया है, तो वो लड़की आके बता देगी ना कि मैं तो अपनी इच्छा से गई थी, मेजर हूँ, 18 प्लस हूँ वगैरह वगैरह। तो ये Habeas Corpus का बेसिक यूज़ है। 4 केसेस में Habeas Corpus अप्लाई नहीं होता है। नंबर 1 है डिटेंशन लॉफुल है तो नहीं अप्लाई होगा ऑब्वियसली। अगर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट या कंटेम्प्ट ऑफ लेजिस्लेचर के लिए अगर उसको डिटेन किया है तो Habeas Corpus अप्लाई नहीं होगा। अगर कॉम्पिटेंट कोर्ट ने डिटेन करा है तो Habeas Corpus अप्लाई नहीं होगा। और obviously territorial jurisdiction of court के अगर बाहर की बात है तो वैसे भी ज्यूरिसडिक्शन नहीं होता कोर्ट के पास, तो Habeas Corpus भी नहीं वो रिट इशू कर पाएगा। सेकेंड रिट है mandamus. Mandamus का मतलब होता है वी कमांड। Mandamus में एक सुपीरियर कोर्ट एक लोअर कोर्ट, ट्राइब्यूनल या पब्लिक अथॉरिटी को बोल सकता है कि आप एक्ट परफॉर्म करो जो कि आपकी ड्यूटी थी, लेकिन आपने वो करी नहीं। बस इतनी सी बात है mandamus में। और mandamus में याद रखना कि this writ can not be claimed as a matter of right. ये डिस्क्रिशनरी पावर है कोर्ट की कि वो इशू करे या ना करे। नेक्स्ट रिट है quo warranto, जिसका मतलब होता है बाय व्हाट वारंट या फिर क्या अथॉरिटी, मतलब किस अथॉरिटी से तुमने ये काम करा, बेसिकली ये रिट पूछ रही है। इस रिट में आप एक इंसान को रोक सकते हो जो पब्लिक ऑफिस होल्ड करके बैठ चुका है, लेकिन वो एंटाइटल्ड नहीं है उस पब्लिक ऑफिस के। ऐसा मान लो कोई जॉब की वैकेंसी आए और उस जॉब की वैकेंसी में रिटायरमेंट एज 60 ईयर्स हो, ठीक है, लेकिन ऐसे बंदे को अपॉइंट कर लिया जाए जो कि अभी एक्चुअली 62 ईयर्स का है, तो अब आप quo warranto की रिट फाइल कर सकते हो कि ये 62 ईयर्स का बंदा ऐसी जॉब किस अथॉरिटी से कर रहा है जिसकी रिटायरमेंट एज ही 60 ईयर्स है।
ठीक है, समझ गए कॉन्सेप्ट। तो ये हो गया mandamus, ये हो गया quo warranto. Prohibition, prohibition का मतलब होता है टू फॉरबिड और टू स्टॉप, मतलब बेसिकली स्टे ऑर्डर की बात कर रहे हैं prohibition में। इसमें क्या होता है, मान लो अगर कोई लोअर कोर्ट है और वो अपने जुरिस्डिक्शन से बाहर का काम कर रहा है, तो जो हायर कोर्ट है, सुपीरियर कोर्ट है, वो बोल देगा कि आप ये नहीं कर सकते और prohibition लगा देगा और स्टे ऑर्डर लगा देगा। इतनी सी बात है। जैसे ही सुपीरियर कोर्ट लोअर कोर्ट पे रिट लगा देगा, जैसे ही रिट इशू हो जाएगी, जो प्रोसीडिंग लोअर कोर्ट में चल रही है वो वहीं के वहीं रुक जाएंगी और मैटर ट्रांसफ़र हो जाएगा हायर कोर्ट में। नेक्स्ट रिट है Certiorari. Certiorari का मतलब होता है टू बी सर्टिफाइड। सर्टिफाइड कैसे? इसमें क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि इन्फीरियर कोर्ट को या ट्राइब्यूनल को कि देखो आप जो मैटर अभी सुन रहे हो ना, वो एक सुपीरियर अथॉरिटी को प्रॉपर कंसिडरेशन के लिए ट्रांसफ़र करो। अगर इंडिविजुअल के राइट इफेक्ट हो रहे हैं इसमें, तो certiorari writ can be filed against administrative authorities also. अब आप बोलोगे prohibition में भी लोअर कोर्ट का मैटर सुपीरियर कोर्ट में भेज दिया और Certiorari में भी लोअर कोर्ट का मैटर सुपीरियर कोर्ट में भेज दिया, तो इन दोनों में अंतर क्या है? इन दोनों में अंतर ये है कि जब अपन prohibition की बात करते हैं ना, तो prohibition एक प्रिवेंटिव रिट है। प्रिवेंटिव रिट का मतलब होता है कि केस चलने से पहले, ठीक है, मतलब सबॉर्डिनेट कोर्ट में जब पेंडिंग है ना प्रोसीडिंग, तभी prohibition फाइल कर दिया और तभी वो मतलब ट्रांसफ़र हो गया सुपीरियर कोर्ट के अंदर। लेकिन Certiorari में क्या होता है, मान लो केस चालू हो जाए और केस चालू होने के बाद कुछ ऑर्डर्स भी पास हो जाएं, फाइनल जजमेंट नहीं आया, फाइनल जजमेंट के बाद तो वैसे भी अपील होती है, लेकिन फाइनल जजमेंट नहीं आया, कुछ ऑर्डर पास हो गए, केस चालू हो चुका है, पेंडिंग नहीं है, तो ये वो केस के ऑर्डर को भी क्वॉश कर देता है और उसको भेज देता है सुपीरियर कोर्ट में। तो मतलब Certiorari अप्लाई होता है जब केस चालू हो चुका है तब, और prohibition अप्लाई होता है जब केस पेंडिंग है तब। तो prohibition एक प्रिवेंटिव रिट है और Certiorari प्रिवेंटिव रिट तो है ही, प्लस क्यूरेटिव रिट भी है। तो गाइस ये हो गई हमारी पांचों writ complete, habeas corpus, mandamus, quo warranto, prohibition और Certiorari. तो गाइस ये हो गया वीडियो कंप्लीट। अगर वीडियो अच्छा लगा तो यहाँ पे आएगी कॉन्स्टिट्यूशन की प्लेलिस्ट देख लेना, और यहाँ पे आएंगे मेरे पेड कोर्सेज वो देख लेना, और ऑब्वियसली डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स वगैरह होंगे। और लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, तीन काम है, एक सेकंड, चलो एक नहीं लिटरली पाँच सेकंड लगेंगे, लेकिन तुम्हारा कुछ जाएगा नहीं तो कर दो, क्योंकि एंड तक देख लिया तो वीडियो अच्छा ही लगा होगा। चलो बाय बाय, टाटा, सिया।